हेलो गाइस, तो बहुत दिनों बाद VIT Chennai के ऊपर एक वीडियो छोड़ने जा रहे हैं हम। तो ये जो वीडियो था मच एंटिसिपेटेड था because बहुत दिनों के बाद हम VIT Chennai आए थे, जो कि आप लोगों ने देखा होगा। तो यहाँ पर ये फुल Campus Tour करने का इरादा है। तो ये जो है अट्रैक्टिव मेन गेट है, जब हम कोवलम बीच के साइड से आते हैं तो इस तरफ से आपको तमिल वाला टेक्स्ट देखने को मिलेगा। और ये जो रोड है बहुत ही ब्यूटीफुल है और आज तो स्काई कम्प्लीटली क्लीन है। But whenever I arrive Chennai तो रेन होता है, आपको मैंने बोला था, पर आज स्काई कम्प्लीटली क्लीन है। और आज ऐसे ही हम कैंपस घूमने आए हैं, बिल्कुल आज फोर्टीनथ है और यहाँ पर मतलब बहुत लोगों का भीड़ है because new students are coming, freshers are coming. So here हम ही, अ, घुस रहे हैं स्टूडेंट व्हीकल पार्किंग में। यहाँ पर देखिए, अ, दो बंदे बिल्कुल रहते हैं अलर्ट करके पार्किंग करने में। और अंदर सिक्योरिटी चेक इन के बाद, जो कि अभी आईडी कार्ड स्ट्रिक्टली देख रहे हैं because of new students, so new freshers को आईडी कार्ड नहीं मिला है, उनको मिल जाएगा, बाकी हम लोगों का स्ट्रिक्टली चेक कर रहे हैं। तो अभी हम चल रहे हैं, ये फेवरेट कॉरिडोर है मेरा, यहाँ पर मज़ा आता है भाई चलने में। भी चेन्नई की जो गर्मी है इससे ये मज़ा देता है because यहाँ पर ट्रीज़ हैं, शेड है। तो VIT Chennai का ये बहुत स्पेशल है कि हर कॉरिडोर में आपको शेड मिल जाएगा, गर्मी से आपको परेशान होने है का ही नहीं। तो अभी हम थोड़ा चलते हैं जेरोक्स शॉप की तरफ। तो यहाँ पर ये ए बी वन में एक जेरोक्स शॉप है, वहाँ पर हमने थोड़ा सा अपना काम निपटाया। फिर यहाँ पर ए बी वन का एक छोटा सा टूर देते हैं, जो कि एकेडमिक ब्लॉक वन है, कैंपस का, मतलब एकेडमिक्स पार्ट का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट। और यहाँ पर एकेडमिक ब्लॉक वन है, पहले आप एंटर करते ही। सो अभी हम यहाँ पर आए हैं डेल्टा ब्लॉक में थोड़ा सा अपने थीसिस के काम से। और ये जो है हॉस्टल ब्लॉक बी और hostel block C side by side है। और यहाँ पर फ्रेशर्स का तैयारी चल रहा है उधर, और बहुत सारे न्यू स्टूडेंट्स वीडियो बना रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं, सब मज़े ले रहे हैं। भाई, छोटे भाई, छोटे बहन सब आए हैं, पेरेंट्स इस बार अलाउ कर रहे हैं। तो वीआईटी ने पिछली बार बहुत गलत किया था, पेरेंट्स लोगों को अलाउ नहीं किया था, इस बार पेरेंट्स को इनसाइड अलाउ कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छा है, वेरी वेलकमिंग। और हॉस्टल के इनसाइड अलाउ नहीं है। तो ये है अपना मेन गेट का रीजन, जहाँ पर एम जी आर जी का स्टैचू है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं उस साइड में हमें मिल जाएगा लाइब्रेरी, कैंटीन्स एंड ऑल, जो सब हमने डिटेल में कवर किया हुआ है। तो मैं प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डाल दूँगा, आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो ये जो फोटो है ये तो पूरा मैंडेटरी होना चाहिए, because क्या ही बताऊँ, पूरा मेहनत दो साल का। अभी हमने थोड़ा सा सांभर राइस और पापड़ खाया, फिर से कैंपस के अंदर वापस गए। और ये है अपना रैंकिंग जहाँ पर वीआईटी शो ऑफ करता है मेन गेट के जस्ट आप एंटर करते ही। और वो जो आपने देखा राइट हैंड साइड में रीजन, और ये देखिए हमारे सामने हॉस्टल ब्लॉक बी और हॉस्टल ब्लॉक सी, जो कि बहुत सुंदर से दिख रहे हैं। और एम जी आर स्टैचू आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर हमारा कैंटीन है, मतलब कैंटीन कह सकते हो, कैफेटेरिया कह सकते हो। तो इसे यहाँ पर सबसे फेमस है गजीबो, गजीबो में सब कुछ मतलब उसका नाम ही फेमस है, बाकी खाना तो ठीक ठाक ही है, इतना कोई अच्छा नहीं है। और कुछ नया खुला है जिसमें अच्छा खाना मिल रहा है, जो कि हम लोग ट्राई करने के लिए मतलब ट्राई करने के लिए टाइम ही नहीं मिला, दो तीन दिन में क्या कर लोगे भाई। सो अभी आपको पूरा कैंपस दिखा रहे हैं। तो बैकग्राउंड नॉइज़ में हमने मतलब ज़्यादा नहीं रखा और गाना वगैरह वो सब नहीं डाल पाए। तो सिर्फ हमने क्या किया, थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड नॉइज़ देने की कोशिश की है ओरिजिनल वंस, जो कि आपको वीडियो फेक ना लगे। तो फिर आगे हम चल रहे हैं, वो साइड में महात्मा गांधी ऑडिटोरियम है जहाँ पर बहुत सारे कार्स जा रहे हैं और वहाँ पर सारे फ्रेशर्स के कार पार्किंग हो रहे हैं और इतना भीड़ भाई, इतना भीड़, सब बहुत सारे मतलब बंदे आ चुके हैं। और ये जो मेरे राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं इस तरफ ये लाइब्रेरी है, इस रोड के राइट हैंड साइड पे, और वहाँ पर लाइब्रेरी और एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन मिलेगा। और ये जो है गजीबो का एरिया है और यहाँ पर बहुत सारे व्हीकल पार्किंग है पेरेंट्स लोगों का, जो कि लाइक वेरी हाई अमाउंट में, इतने अमाउंट में आए हैं। और मतलब फ्रेशर्स बहुत ज़्यादा इस बार एनरोल किए हैं कोरोना की वजह से, किस वजह से पता नहीं। और ये है क्लॉक टावर, क्लॉक टावर के बारे में तो आप लोगों को पता ही है, ये बहुत फेमस है। यहाँ पर बंदे अभी फ़ोटो खिंचा रहे हैं, तो लोगों का एक्साइटमेंट भी बनता है भाई। और यहाँ पर देखिए Mahatma Gandhi auditorium, omega block, और ये है कैफेटेरिया। कैफेटेरिया में बहुत ही नए चेहरे, कुछ लोग हमें पहचान रहे थे तो वो भी अच्छा लगा कि बहुत लोग पहचानते हैं, बाकी सब बिल्कुल न्यू फेसेस। और यहाँ पर ये जो क्या है, ये इसका नाम भूल गया मैं, जो भी है वो जूस देता है, वो बहुत घटिया देता है भाई, सिर्फ बर्फ़ डालता है, बट ठीक ठाक है, चलेगा, मतलब VIT Chennai में अच्छा ही हुआ। और यहाँ पर अभी हमें दिखेगा स्टूडेंट पार्किंग, नहीं जो पेरेंट्स के लिए पार्किंग का सिस्टम किया गया है। आज वीआईटी में पहली बार मैं आउटसाइड ऑटोज़ देख रहा हूँ। तो हमारे टाइम में कैंपस बहुत ही डिफरेंट था, बहुत ही स्ट्रिंजेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस में हमको चलना पड़ता था। अभी campus is really like liberal, और ये देख के हमको थोड़ा बुरा भी लग रहा है, हम लोगों के साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ, हमें क्यों ये बिल्कुल जेल जैसा लग रहा था और अभी इतना लिबरल क्यों है। तो ये कुछ दिनों के लिए ही है, फिर से they will apply the strict rules once again the Covid cases are rising. So ये सब तो चलता रहेगा। बाकी हम आपको कैंपस दिखाने के बारे में चल रहे हैं। तो इधर ये एक नया बिल्डिंग हुआ है, वह क्या होगा क्या करा जाएगा पता नहीं। और सीधा हमारे सामने ब्लू हॉस्टल, जो कि हॉस्टल ब्लॉक सी शायद है, और उसके साइड में ये जो है ए बी टू का एकेडमिक बिल्डिंग है, और ए बी टू में भी बहुत सारे क्लासेस होते रहते हैं। और यहाँ पर आप लोग को अभी मैं आगे लेके चलता हूँ, और इसी रोड में ही इस साइड में हमें हेल्थ सेंटर मिलेगा। हेल्थ सेंटर के ऊपर बहुत सारे फैकल्टीज़ का कैबिन है।
और यहाँ पर वह उसी के पीछे स्विमिंग पूल वगैरह मिल जाएगा। तो अभी हम हेल्थ सेंटर और स्विमिंग पूल एरिया दिखाने के लिए आप लोगों को ले जा रहे हैं। और स्विमिंग पूल हमने पहले भी बहुत डिटेल में कवर किया था, अंदर तो जाने का अलाउ नहीं है। तो यहाँ पर हेल्थ सेंटर में आपको हमेशा एक एंबुलेंस मिल जाएगा, एक प्रैक्टिशनर या फिर लाइक फार्मेसी आपको लाइक बेसिक मेडिसिन इधर मिल जाएंगे। फिर अगर आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ तो यहाँ पर से एम्बुलेंस से आपको उधर लेके जाएंगे और आपका सब कुछ ख्याल इधर रखा जाता है। तो हेल्थ सेंटर का रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा था। और ये जो हम लोगों का फेवरेट साइड, अपना हॉस्टल का साइड, जो कि हम लोग थे यहाँ पर हॉस्टल ब्लॉक ए पे। तो ये जो है पहले आपको गेस्ट हाउस दिख रहा होगा, गेस्ट हाउस के बाद हमें दिखेगा अभी हॉस्टल ब्लॉक ए, जो कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड में है, और राइट हैंड साइड में है अपना ए बी वन। तो यहाँ पर कम से कम VIT के सारे बड़े बड़े बिल्डिंग्स हमने कवर कर लिए, जो कि लाइक सेंटर ऑफ अट्रैक्शंस हैं, because VIT Chennai जैसे आप लोगों को पता होगा ग्रीन कैंपस है और बिल्डिंग्स के लिए भी फेमस है। तो ग्रीन कैंपस के साथ हम अगर ए बी वन पे जाए तो ए बी वन में बहुत सारे इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट, साइंस के डिपार्टमेंट आप लोगों को कवर होते दिखेंगे। और, और क्या, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा उसके सामने बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि अपना फुल जिम। और मैंने मतलब फ्रेशर्स के वीडियो देख के तो मैं बिल्कुल शौक हूँ, जिम में इतना भीड़ वो पहले ही लगता है, फिर उसके बाद और उसके नीचे आपको मिल जाएगा खाने के लिए, और वो खाने का जिम खाना और डोमिनोज़, तो दोनों अभी फुल्ली फंक्शनिंग है। और पहले जैसे आपको बताया था due to the lack of time हमने अच्छे से वो सब ट्राई नहीं कर पाए। तो अभी हम जा रहे हैं ए बी वन के अंदर। ए बी वन से बाहर निकलते ही हमें फोर स्पोर्ट्स ग्राउंड मिलेगा, जो कि एक फुटबॉल ग्राउंड है, और वहाँ पर आप क्रिकेट वगैरह भी खेल सकते हो कभी-कभी। और उस साइड में हमें बास्केटबॉल, टेनिस, बैडमिंटन कोर्ट ये सब मिल जाएगा। तो अभी हम आपको ग्राउंड दिखा रहे हैं, और ग्राउंड के सामने जो बिल्डिंग है वो लाइब्रेरी है। और VIT Chennai का लाइब्रेरी के ऊपर हमने दो वीडियोस बनाए हैं, वो इतना बड़ा है, मतलब इतना भी बड़ा नहीं है, फ्रेशर्स को अकोमोडेट नहीं कर पा रहा है। और क्या पिटिशन फाइल कर रहे हैं दूसरे लाइब्रेरी के लिए, वो सब तो मजाक के बाद चलता रहेगा। बाकी ठीक ठाक है क्या फैसिलिटीज़, और फुटबॉल ग्राउंड को अभी मेंटेन कर दिया है। पिछली बार जो लोग पुराने वीडियोज़ देख रहे हैं तो ये सब पूरा जंगल होके पड़ा हुआ था, तो अभी बच्चे खेल रहे हैं, इसीलिए ये मेंटेन्ड, वेल मेंटेन्ड लग रहा है फुटबॉल ग्राउंड। और ये हमारे पीछे है ए बी वन, जहाँ पर मैक्सिमम एकेडमिक एक्टिविटीज़ होती रहती है, लैब्स जहाँ पर मैक्सिमम है। और ए बी टू में मैक्सिमम क्लासेस हैं, ए बी वन में मैक्सिमम लैब्स हैं। तो और देखते हैं हमें आगे क्या मिलता है। तो ये फुल Campus Tour का जो वीडियो है हाईली लेंदी होने वाला है, तो मैंने कोशिश किया है कि शॉर्ट में आपको दिखा लूँ, मतलब शॉर्ट वीडियोस तो बहुत सारे हैं, पर फुल लेंथ Campus Tour करना है तो फुल टाइम तो लगेगा ही। तो बसेस देखिए, बहुत सारे बसेस है वेटिंग में आज, मतलब आपको पहले बताया फ्रेशर्स का मतलब एडमिशन का डे है, उन लोगों का फ्रेशर्स चल रहा है, खाने पीने का बंदोबस्त है, फिर भी बहुत सारे पेरेंट्स को दिक्कत है और उन लोगों को खाने के लिए यहाँ पर ही आना पड़ रहा है। बसेस वगैरह में बहुत सारे आउटसाइड स्टूडेंट्स जो हैं, जो डे स्कॉलर्स हैं, उन लोगों को बसेस में आना पड़ रहा है जो कि चेन्नई बेस्ड और नियर बाय हैं। तो अभी हम चलते हैं, देखते हैं खाने का क्या सीन है, कैसा क्या भीड़ है इस एरिया में, जो कि हमारा गजीबो वाला एरिया है। तो अभी मतलब टाइम अराउंड फोर थर्टी के अराउंड तो हो चुका होगा, तो कम भीड़ होगा। मैंने लंच टाइम में आपको थोड़े टाइम पहले आपको जो फुटेज मिला था वो लंच टाइम का था, वहाँ पर बहुत भीड़ था। अभी still there are students are playing. तो ये और एक क्रिकेट ग्राउंड जो है फुटबॉल ग्राउंड के बगल में, यहाँ पर आप खेल सकते हैं। और ये एरिया देख सकते हैं आप लोग, कम्प्लीटली रिवैम्प्ड हो गया है VIT Chennai का, और आपको अच्छा लग रहा होगा। बच्चे देख रहे हैं, मतलब बहुत लाइक हम लोग एलियंस नहीं हैं और हमें पहचानते हैं बहुत बच्चे, फिर भी like we stayed for very less time and and क्या फिर भी यहाँ पर still there is a lot of crowd. And अभी हम देखने जा रहे हैं क्या क्या हम घूम सकते हैं इधर और थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे। क्रिकेट नेट्स मिल गया है, जो क्रिकेट एंथुजियास्टिक हैं, प्रोफेशनल क्रिकेटर्स हैं फ्रेशर्स में, तो क्रिकेट नेट्स यूज़ कर सकते हैं इधर। और फिर भी हमें ये चेन्नई के क्या इसका भाई मैं भूल जाता हूँ, ये फ्रेश VIT या क्या है ये जूस सेंटर, उसमें अभी भी भीड़ है और बहुत अच्छा देता है क्या, या सिर्फ मुझे ही ख़राब लगता है। तो उसका नाम पहले देख लेते हैं क्या है। तो ये है Lassi house, sorry sorry fresh VIT नहीं, लस्सी हाउस। और लाइक अजीब नाम है, मैं भूल क्यों जाता हूँ पता नहीं। और बाकी उसके बाद थोड़ा लस्सी ट्राई करके हम आए हैं स्विमिंग पूल एरिया में। तो लस्सी हाउस ने इस बार डिसअपॉइंट नहीं किया, मैंगो लस्सी मंगाया था, वो ठीक ठाक दिया था उसने। फिर स्विमिंग पूल के एरिया में हमको देखने को मिलता है ये जो पुराना स्विमिंग पूल का गेट, और यहाँ पे अंदर तो हम नहीं जा सकते और सिर्फ आपको बाहर तक ही दिखा सकते हैं। स्विमिंग पूल बड़े बड़े लेटर्स में आपको बोर्ड मिल जाएगा इधर। और इसका जो सब्सक्रिप्शन है आप पे करने के बाद स्विमिंग पूल इजीली यूज़ कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। फिर भी I don't think swimming pool is completely ready for functioning and hopefully as the freshers are here they will make it completely functioning. And ये जो है न्यू बिल्डिंग है और इसका क्या पर्पज़ है क्या नहीं पता नहीं। I think कि this is another academic building और library, as uh, we can see that libraries are like uh, very less space in the library, so this might be another academic building or study place. So hopefully VIT is opening a lot of new branches, so that's why I think this uh, building will work for them. And uh, other than that, I don't think uh, like the hostels cannot be that small, because VIT only makes 15 or 18 floor hostels, which is really big and really accommodating a lot of students. So इधर से हम इस वाले वे में कभी नहीं गए हैं, तो यहाँ से एक्सप्लोर करके चलते हैं। ये जो रोड है और ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इनकम्प्लीट था सिक्स मंथ बिफोर, और अभी बहुत ही हाई स्पीड में इन कंप्लीट हो रहा है। तो भारत जो है कंस्ट्रक्शन प्रधान देश है और वीआईटी में भी कंस्ट्रक्शन कंटिन्यूसली चलता रहता है, बहुत सुपर स्पीड में चलता रहता है। तो यहाँ पर आप लोगों को सब मतलब क्लीन और न्यू दिखने को मिलेगा VIT Chennai में।
मैं उधर से एक बार करेक्शन करा के लाया था।
तो अभी चलते हैं, देखते हैं क्या हमारे सामने है।
से एक बार
और स्टूडेंट्स मैं जो देख रहा हूँ फ्रेशर्स बहुत ही एंजॉय कर रहे हैं कैंपस को। उन लोगों को यहाँ पर जो स्पोर्ट स्पोर्टिंग फैसिलिटी का एक्सेस है यहाँ से मिल रहा है उनको।
तो मैं कैसे करूँगा? मैं
Football, tennis, badminton and all those things they are getting from here, cricket bats, cricket accessories, everything they are getting from this something that sports council और something they are getting from here only, and they can take and, uh, issue under their name and use and then only return on that day itself, I think, and, uh, likewise you have to do. So ये सब सुविधा लाइक फ्रेशर्स के लिए देना ज़रूरी है, because, uh, that should be some fun, right? So college थोड़ा अट्रैक्टिव होना चाहिए। तो ये जो डेल्टा ब्लॉक है हमने आप लोगों को दिखाया है, और, uh, ये किसके द्वारा कंस्ट्रक्शन किया गया है, इंफॉर्मेशन वगैरह सब कुछ आपको मिला है, जो पीछे न्यू न्यू बिल्डिंग दिखाया था आपको।
उसका डिपार्टमेंट डेवलप नहीं
तो बाकी फुल Campus Tour में और क्या आप लोगों को दिखा सकते हैं, चलिए और क्या हम लोग देख सकते हैं।
पूरा एम्प्टी स्पेस
तो ये जो है वीआईटी का नदी आप बोल सकते हो, नाला बोल सकते हो। और अरे भाई हमने तो अपना सबसे स्पेशल प्लेस मिस कर दिया। ये जो क्लॉक टावर के पास एक अच्छा बैठने का जगह है, इधर आप लोग बहुत अच्छे से चिल कर सकते हो आपके फ्रेंड्स के साथ। And only problem is right now is too much crowd, and otherwise previously there was no crowd, so you can chill anywhere you want. Right now there is very less, like, uh, very much crowd, so आपको अभी थोड़ा अजीब लगता होगा। तो जॉर्जिया भी हम लोग जाएंगे। ये एमजीआर सेंट्रल का फ़ोटो है, थोड़ा मतलब शाम होने लगा है। जॉर्जिया की तरफ भी जाने का विश है आज, देखते हैं जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं। तो अभी देखते हैं आगे हम क्या एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो ये जो एरिया है अपना लाइब्रेरी का एरिया अभी हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं। तो यहाँ से आप लोगों को ऐसे जाना होगा और एमजीआर सेंट्रल से आप अगर मेन गेट की तरफ जाएंगे तो वहीं पर एक एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक और लाइब्रेरी है। तो ये बहुत ही मतलब एक्सेसिबल है, मेन गेट के पास है एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक, तो everyone can go there and clear their doubts. So some people are asking how we can inquire for admissions and all, so you just have to come to the main gate if the security allows you inside. So ये एक छोटा सा एम्फी थिएटर है ओपन एयर, और यहाँ पर एक म्यूज़िक वीडियो भी हमने आपको रिलीज़ किया था। यहाँ से बहुत सारा एक्टिविटीज़ करते रहते हैं वीआईटी के डिफरेंट क्लब्स एंड चैप्टर्स जो हैं। सो अभी ये अपना फुली टेक्निकल लाइब्रेरी है और लाइब्रेरी का आपको एक पूरा कंप्लीट ब्लॉग मिला है। जितना भी सेक्शन आज हम लोग दिखाए हैं उन सब का आपको पूरा कंप्लीट ब्लॉग मिला है, सिवाय ए बी टू को छोड़ के। ए बी टू में कुछ भी नहीं है, सिर्फ क्लासरूम्स हैं, तो उसको छोड़ के बाकी सबका आपको कंप्लीट टूर मिल चुका है।
तो आप लोग अगर मोर इंटरेस्टेड हैं एक्सप्लोर करने में कोई पर्टिकुलर पार्ट तो चैनल में जाइए या फिर प्लेलिस्ट में भी लिंक कर दूंगा नीचे, और आप लोग देखते रहिए। यहाँ पर पाम ट्रीज लगाया गया है थोड़ा दुबई जैसा फील देने के लिए, पर चेन्नई कोई दुबई से कम है क्या गर्मी में? बहुत ज़्यादा गर्मी होता है, रेन भी होता है, तो बहुत मतलब प्यारा सिटी है अपना चेन्नई। कम से कम बैंगलोर के मुकाबले तो अच्छा ही है। बैंगलोर में सर्दी होता रहता है कभी, मतलब कहीं पर क्या होता है पता नहीं बैंगलोर में, और चेन्नई में थोड़ा वो स्टेबल है। तो अभी हम लोग चेकआउट कर चुके हैं, बहुत टाइम हो गया घूमते घूमते, अभी तो पैर भी दर्द करने लगा है फुल Campus Tour के चक्कर में। और वो जॉर्जिया वाला इलाका आपको नहीं दिखा पाए हम। तो अभी चलते हैं बाहर की तरफ। तो यहाँ पर स्टूडेंट पार्किंग के बाहर से आपको एक छोटा सा गार्डन मिलेगा जो कि मतलब स्टू-, स्टूडेंट पार्किंग के बाहर ही है, और वो भी बहुत ही अच्छा लगता है जब आप एंटर करते हो कैंपस के अंदर, आपको मतलब ग्रीन सा फीलिंग होता है, आउटसाइड वर्ल्ड से थोड़ा बेटर का फीलिंग होता है। तो इधर मतलब एनवायरनमेंट वाइज और सब वाइज बहुत अच्छा है। यहाँ पर फ्रेशर्स की बाढ़ आ चुकी है, बहुत सारे फ्रेशर्स आ रहे हैं और बहुत लोग हमको पहचाने भी अंदर, तो बहुत अच्छा लगा। ऐसे ही आप लोग देखते रहिए, न्यू फ्रेशर्स जो आएंगे देखेंगे तो बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हम कुछ बनाएं। तो ये बॉल इधर घूमता रहता है, क्यों घूमता रहता है, क्यों वाट-, वाटर से वॉश होता रहता है वो पता नहीं। तो अभी हम चल रहे हैं अपने फ्लैट की तरफ, और यहाँ पर ये जो है, ये जो प्रोजेक्ट है एक वाटर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट है जो कि टाटा और वीआईटी दोनों के कोलैबोरेशन से बना हुआ है। तो इसको भी मैंने इंक्लूड करने का सोचा। तो आप लोग अगर यहाँ तक पहुँच चुके हैं एंथुजियास्टिकली, तो मैं कभी नहीं बोलता सब्सक्राइब वगैरह के लिए, मैं फोर्स भी नहीं करता किसी को। Still you are finding it good, so motivation के लिए, सपोर्ट के लिए आप लोग सब्सक्राइब करिए और सपोर्ट दिखाइए अपना। और, और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं और, और भी अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशंस मिलने वाले हैं आपको फ्यूचर के रिगार्डिंग, कैरियर के रिगार्डिंग। और अभी हम अपने दोस्तों से मिलेंगे और ये हैं हमारे फेवरेट दोस्त। Thank.